Hello everyone, welcome to Pram IAS। आज हम अपनी Warrior Bihar Current Affairs series को कंटिन्यू करेंगे। जो इससे पहले लेक्चर हमने करा था वो फर्स्ट लेक्चर था इस Warrior Bihar Current Affairs series का, और उसमें हमने अप्रैल मंथ के करंट अफेयर्स को कवर किया था, बट वो सिर्फ पार्ट वन था। आज हम अप्रैल मंथ का करंट अफेयर्स पूरा कंप्लीट कर लेंगे और ये है part two, that is Bihar April current affairs part two. ये जो करंट अफेयर्स आपको प्रोवाइड करे जा रहे हैं बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव है, मल्टीपल सोर्सेज से रेफर करके आपको ये प्रोवाइड किए जा रहे हैं। सो आप इन्हें ज़रूर देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। सो लेट्स स्टार्ट। पहला है पद्मश्री अवार्ड। ये जो पद्मश्री अवार्ड है ये बिहार में तीन लोगों को दिया गया है at the civil investiture ceremony first, जो कि राष्ट्रपति भवन न्यू दिल्ली में हुई थी ऑन फिफ्थ ऑफ अप्रैल 2023। मतलब 5 अप्रैल 2023 को एक सेरेमनी हुई थी न्यू दिल्ली में जिसका नाम है सिविल इन्वेस्टिचर सेरेमनी फर्स्ट। वहां पे राष्ट्रपति भवन में हुई थी और हमारे बिहार में, बिहार से तीन लोगों को ये पद्मश्री अवार्ड मिला है। और कौन है ये? कपिल देव प्रसाद, सुभद्रा देवी एंड आनंद कुमार। अगर हम इनके यहाँ पे देखें इमेजेस, आप इन्हें देख सकते हैं। ये है कपिल देव प्रसाद, आनंद कुमार, सब जानते हैं इन्हें, एंड सुभद्रा देवी। अब हम बाकी के दो लोगों को भी जानेंगे। सो, पहले हम कपिल देव प्रसाद जी के बारे में पढ़ते हैं। ये एक ट्रेडिशनल हैंडलूम वीवर हैं, आप यहाँ इमेज में देख सकते हैं। ये एक ट्रेडिशनल हैंडलूम वीवर है जो कि है नालंदा से। एंड इनको किस लिए ऑनर किया गया Padmashri award? For his contribution in keeping this Buddhist Bawan Buti weaving technique और बुद्धिस्ट बावन बूटी वीविंग आर्ट। इसको अलाइव रखने के लिए, मतलब इसको अभी तक कंटिन्यू करने के लिए इन्हें ये अवार्ड दिया गया। ये जो आर्ट है, that is this बावन बूटी वीविंग टेक्निक, ये जो आर्ट है ये बेडशीट्स पे अप्लाई करते हैं, साड़ीज वगैरह बनाते हैं तो उन पे अप्लाई करते हैं। तो इस ट्रेडिशनल आर्ट, काफ़ी पुराना ये आर्ट है जिसमें हम ये बावन बूटी टेक्निक अप्लाई कर रहे हैं, बेडशीट्स बना रहे हैं, साड़ीज बना रहे हैं। तो ये सब जो आर्ट है ये कई बार आ, मतलब अनरिकग्नाइज्ड रह जाते हैं। इन्हें हम जो मतलब अवार्ड देना चाहिए या फिर इनको अगर रिकग्निशन मिलना चाहिए तो वो नहीं मिल पाता है। इसलिए इस ट्रेडिशनल आर्ट को अवार्ड अवार्ड देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी ताकि हम इस टेक्निक को आगे भी कंटिन्यू कर सकें।
Then next is Anand Kumar. ये है सुपर थर्टी के फाउंडर, सबको पता है, और इन्हें भी पद्मश्री अवार्ड मिला for providing free education to underprivileged children and helping them prepare for entrance exams of prestigious educational institutions. सब इन्हें आईआईटी एग्जाम्स के नाम से वैसे जानते हैं, मेनली उन्हीं के लिए जानते हैं, तो आप इनके बारे में वैसे जानते ही होंगे, तो इन्हें भी पद्मश्री अवार्ड मिला है। नेक्स्ट है सुभद्रा देवी। आ, इन्हें बोला जाता है mother of Madhubani paper mache art for using. अब ये क्या करती हैं, जो भी वेस्ट पेपर है उससे ये यूजफुल आइटम्स बनाती हैं, डेकोरेटिव आइटम्स बनाती हैं। तो ये हो गया हमारा एक, बोल सकते हैं हम इसे वेस्ट टू वेल्थ। तो आप इसे जब एग्जाम्पल, अगर आप मेंस के आंसर्स जब लिखते हैं तो वहां पे आप, अ, बताते हैं ना कि, अ, बिहार में जैसे आप प्लास्टिक वेस्ट की बात करते हैं या फिर आप जैसे आजकल सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ मूव कर रहे हैं, तो आप कहीं कहीं पे आंसर्स में लिखते हैं that we should move और we should adopt the techniques of this waste to wealth. तो आप उसमें एग्जाम्पल दीजिए। फॉर एग्जाम्पल सुभद्रा देवी, उन्हें, अ, उन्हें mother of Madhubani paper mache art भी बोला जाता है और इन्हें इस चीज़ के लिए पद्मश्री अवार्ड मिला है। तो हम ये मेथड्स को अडॉप्ट कर सकते हैं। इसके लिए, इसके रिगार्डिंग हम पब्लिक अवेयरनेस फैला के, लोगों में ये टेक्निक फैला के हम, अ, अपने बिहार को साफ कर सकते हैं, स्वच्छ बना सकते हैं। तो ये सब चीज़ें मतलब आप बता सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम यहाँ पे इन्वायरमेंट को क्लीन करने की बात कर रहे हैं, बिहार की इकोनॉमी पे भी इम्पैक्ट पड़ेगा। जो भी यहाँ से आप यूजफुल आइटम्स प्रिपेयर कर रहे हैं या डेकोरेटिव आइटम्स प्रिपेयर कर रहे हैं, आप उन्हें सेल, अ, सेल भी कर सकते हैं, आप उन्हें, अ, मार्केट में, अ, सेल कर सकते हैं, लगा सकते हैं, जो भी फेस्टिवल वगैरह होता है वहाँ पे। तो ये हमारा हो गए पद्मश्री अवार्ड, तीन लोगों को दिया गया है बिहार से। Then next जो न्यूज़ है वो है हमारे गया जी डैम से। ये एक रबर डैम है, सबको इसके बारे में पता है, गया में है, फल्गु रिवर पे है और ये इंडिया का लॉन्गेस्ट रबर डैम है। ये टू, ये लास्ट ईयर का करंट अफेयर है, मींस इसका अपडेटेड वर्जन हम अभी देखेंगे कि यहाँ पे क्या हुआ है। तो ये तो आपने लास्ट ईयर भी पढ़ा था। नाउ ये जो है इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट आपको पता होने चाहिए कि ये गया जी डैम बनाया किसने है। It is constructed by Rubina company of Austria in collaboration with Nagarjuna construction company of Hyderabad. So ये दोनों, uh, we can say organisation ने मिलकर ये Gaya ji dam prepare means construct करा है on the advice of experts from IIT Roorkee. So यहाँ पे एक्सपर्ट्स की सलाह आईआईटी रुड़की से ली गई है, मतलब वहाँ तो आप ये बस आपको नॉर्मल पता होना चाहिए कि किन किन का हाथ है इसके कंस्ट्रक्शन में। एंड ये हमारे सीएम ने इनॉग्रेट करा था एट्थ ऑफ सितंबर 2022, इसीलिए ये न्यूज़ में था और ये लास्ट ईयर का करंट अफेयर है। इसकी हाइट है थ्री मीटर्स और ये 411 मीटर्स लंबा है।
अब इससे रिलेटेड जो अभी का न्यूज़ ये है कि इस गया जी डैम पे इसके बीच में we can say Lord Vishnu ji की स्टैचू आ रही है और आने वाली है। तो ये जो स्टैचू है उसकी हाइट है 65 फीट एंड ये हमारे गया जी डैम के मिड में आ रही है और उसकी हाइट मीन्स उसका, उसके नीचे एक पोडियम भी होगा 15 फीट का। तो ये 15 फीट के पोडियम पे 65 फीट का ये लॉर्ड विष्णु जी की स्टैचू को स्टैब्लिश करा जाएगा और वो भी गया जी डैम के मिड में। तो ये न्यूज़ है अभी। Then next news just एक वन लाइनर की तरह है कि जो पटना जंक्शन है उसे busiest railway station in the country में क्या रैंक मिली है? सेवेंथ। तो ये रैंक आपको पता होना चाहिए in terms of frequency of passenger trains either originating और पासिंग थ्रू इट डेली। मतलब पैसेंजर ट्रेन कितने फ्रीक्वेंसी वहां पे आ रही हैं या वहां से पास कर रही हैं, और मतलब आप जनरली बोलिए बिजिएस्ट रेलवे स्टेशन रैंकिंग में क्या मिली है इसको, इसको रैंक मिली सेवेंथ। हमारा पटना जंक्शन जो है वो सेवेंथ बिजिएस्ट रेलवे स्टेशन है पूरे कंट्री में। नाउ नेक्स्ट जो है कास्ट सेंसस से रिलेटेड है। नाउ अभी इसका जो सेकेंड फेज लॉन्च करा था हमारे सीएम ने from his ancestral home Bakhtiyarpur town in Patna district. तो उनके एंसेस्ट्रल घर से उन्होंने अपना ये, अ, कास्ट सेंसस लॉन्च करा था। कहाँ से? बख्तियारपुर टाउन, पटना डिस्ट्रिक्ट। कब किया था? 15 अप्रैल 2023। अब इसका जो फर्स्ट फेज है या जो फर्स्ट राउंड है वो हो गया, वो लॉन्च हुआ था सेवेंथ ऑफ जनवरी और, अ, 21 जनवरी को भी था। मतलब ये जो इस बीच में ये कास्ट सेंसस कंडक्ट करा गया था 7 से 21 जनवरी तक, और ये लॉन्च हुआ था सेवेंथ जनवरी को। उस टाइम क्या करे थे, जितने भी हाउस होल्ड्स थे उनको, अ, लिस्टिंग किया गया था, मतलब उनको नोट डाउन करा था, उन्होंने डिजिटल रिकॉर्ड मेंटेन करा था। और अब ये क्या कर रहे हैं इस फेज में, अब ये उन सोशियो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स को भी और उनका जो कास्ट स्टेटस है उसको भी ऐड कर रहे हैं। मतलब जब फर्स्ट फेज हुआ था तो कितने हाउस होल्ड्स हैं उनको पहले रिकॉर्ड करा, अब उनका, अ, सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस मतलब सोशल स्टेटस कैसा है, बैकवर्ड है, अ, कौन से स्टेज में है, और इकोनॉमिक स्टेटस जैसे इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है या कुछ भी, या फिर कास्ट स्टेटस, ये सब रिकॉर्ड किया जा रहा है सेकेंड फेज में। ना ये कास्ट सेंसस की ज़रूरत इसलिए पड़ी अभी क्योंकि हमारे यहाँ पे 1931 के बाद कास्ट सेंसस हुआ ही नहीं है। सो जो लास्ट कास्ट सेंसस हुआ था वो 1931 में हुआ था। इसी वजह से कास्ट सेंसस को अभी फिर से अपडेट करने की ज़रूरत है ताकि जो बिहार गवर्नमेंट है अपने स्कीम्स को अच्छे से टारगेट कर पाए, जिसको ज़रूरत है उसको, उसको ही मिले ये स्कीम, उसको ही बेनिफिट्स प्रोवाइड हो।
ऐसा ना हो जो नीडी है, डिसएडवांटेज सेक्शंस हैं, वो पीछे रह जाएं। तो इसे टारगेट करने के लिए और जो डिसएडवांटेज सेक्शन है जिन्हें ज़रूरत है बेनिफिट्स की, उन्हें ये टारगेट किया जाए, उन्हें ही बेनिफिट्स प्रोवाइड करे जाएं। देन अभी एक न्यूज़ है जो हमारे Bihar police subordinate services commission है, बीपीएसएससी, उनके चेयरमैन को अपॉइंट करा गया है। कौन है वो? श्री के एस द्विवेदी। आप यहाँ इमेज में देखिए, इन्हें अपॉइंट किया गया है as the chairman of Bihar police subordinate services commission. Then next scheme है और we can say next current affair है हमारे पास गंगा वाटर सप्लाई स्कीम। ये जो स्कीम है इसके बहुत सारे नाम हैं। इसे गंगा जल आपूर्ति योजना भी बोलते हैं और पहले इसे गंगा वाटर लिफ्ट प्रोजेक्ट बोला जाता था। इसका एम क्या है कि जो हमारे बिहार की गंगा रिवर है, मीन्स ये हमारा बिहार, इसकी ये जो गंगा रिवर है, और ये हमें पता है कि ये जो ड्रा-, ये ड्रॉट प्रोन एरियाज हैं, ये ड्रॉट प्रोन एरियाज हैं, तो यहाँ इस गंगा रिवर से जहाँ पे वाटर स्ट्रेस्ड एरिया है बिहार का, जैसे नालंदा, नवादा और इन सब डिस्ट्रिक्ट्स और we can say गया, तो वहाँ पे ये, अ, पानी को पहुंचाया जाए, गंगा वाटर को पहुंचाया जाए for the purpose of drinking and other uses. तो इसलिए इसे बोला जाता है गंगा वाटर लिफ्ट। गंगा से पानी को उठाकर जो भी वाटर स्ट्रेस्ड डिस्ट्रिक्ट्स हैं उन्हें ये पानी सप्लाई किया जाए। ये जो गंगा वाटर सप्लाई स्कीम है ये जल जल जीवन अभियान इनिशिएटिव के अंडर है। नाउ देखिए यही पढ़ा हमने, to supply the Ganga water to the water stress districts of the south Bihar. और देखिए ये वाटर स्ट्रेस डिस्ट्रिक्ट्स क्यों हो जाती हैं साउथ बिहार की। नॉर्थ बिहार जो है हमारा, जैसे आप यहाँ देखेंगे जो हमारा नॉर्थ बिहार है वहाँ पे तो पेरिनियल रिवर्स हैं, हिमालयन रिवर्स हैं, वो हर साल अपना पानी लेकर आती हैं, मतलब उनका जो पूरे साल भर पानी चलता रहता है हिमालयन रिवर्स का। और जो साउथ बिहार है वो प्लेटू से आ रही हैं या फिर डिफरेंट डिफरेंट, अ, रीजन से आ रही हैं, और यहाँ पे ये सीजनल रिवर्स हैं, ये सीजन पे डिपेंड करती हैं कि जब मानसून है तो पानी रहेगा, रेनी सीजन है पानी रहेगा, समर सीजन है, ड्राई सीजन है तो थोड़ा सा ये ड्रॉट वाली कंडीशंस आती है। और यहाँ पे क्या है, पानी हमेशा रहता है और यहाँ पे सिचुएशंस होती हैं फ्लड्स वाली, यहाँ पे सिचुएशन होती है ड्रॉट वाली। तो क्यों ना हम ये यहाँ पे गंगा वाटर को यहाँ से यहाँ पे ट्रांसपोर्ट करें तो वहाँ पे फ्लड सिचुएशन कम हो जाएगी, यहाँ पे ड्रॉट सिचुएशन को भी हम टैकल कर लेंगे। इसी वजह से हम ये स्कीम लेकर आए हैं। तो देखिए यहाँ पे होती हैं सीजनल रिवर्स और ग्राउंड वाटर लेवल जो है वो भी गिरे जा रहा है क्योंकि लोग पानी को निकाल रहे हैं ग्राउंड वाटर मतलब ग्राउंड से, तो और पानी है नहीं, तो इसी वजह से हम इसको मैनेज करने के लिए ला रहे हैं। आप यहाँ देख सकते हैं इस इमेज में कि हमारे सीएम ने इस स्कीम को लॉन्च करा। अभी जो इसका सेकेंड फेज लॉन्च हुआ है आ, वो हुआ है नवादा में, और इसका जो फर्स्ट फेज हुआ था पहले वो हुआ था नालंदा, that is Rajgir और गया। तो अभी हम उनके डेट्स भी देखेंगे। और ये है, ये पहला फेज का ही इमेज है, फर्स्ट फेज का इमेज है ये। ये ट्वेंटी सेवेंथ नवंबर को राजगीर में लॉन्च हुआ था और ट्वेंटी एट नवंबर को गया में लॉन्च हुआ था, और अभी नवादा में लॉन्च हुआ है। नाउ ये for providing this water for drinking purposes through a 151 kilometre pipeline. Now first phase में र-, हाँ, तीन डिस्ट्रिक्ट्स को, सॉरी, तीन टाउन्स को एंड टू डिस्ट्रिक्ट्स को कवर करा गया था। तो दो डिस्ट्रिक्ट हमारे पास है, एक है नालंदा, एक है गया, और तीन टाउन्स कौन से हैं? राजगीर, बोध गया एंड गया। तो ये पहले फेज में टारगेट था कि हम इन दो डिस्ट्रिक्ट्स को कवर करेंगे। सेकेंड फेज में टारगेट है कि हम नवादा को कवर करेंगे। अब आप यहाँ देख सकते हैं, तो ये जो फर्स्ट फेज था वो लॉन्च हुआ था राजगीर में ऑन ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ नवंबर 2022, और उसके बाद गया में, गया एंड बोध गया ट्वेंटी एट्थ ऑफ नवंबर 2022। अभी जो लॉन्च हुआ है वो हुआ है नवादा में। नाउ यहाँ पे कुछ पॉइंट्स मैंने, अ, यही द हिंदू से लिए हैं जो कि आपके मेंस में भी यूज हो सकते हैं। जैसे इसके, इस प्रोजेक्ट के अंदर क्या टारगेट है? इस प्रोजेक्ट के अंदर टारगेट है कि हर एक फैमिली जिसके पाँच मेंबर्स हैं, एवरी फैमिली विद फाइव मेंबर्स, उनको 135 लीटर्स का पाइप्ड गंगा वाटर सप्लाई हर दिन प्रोवाइड किया जाएगा। मींस हर दिन, देखिए ये एक फैमिली है, इसमें है पाँच मेंबर्स, तो इन सबको हर दिन कितना पानी दिया जाएगा? 135 लीटर का Ganga water every day through a 151 kilometre pipeline from this Hathidah in Patna. ये एक्चुअली जो लोकेशन है ये है मोकामा के पास, एंड यहाँ से पानी लेके इन डिफरेंट, uh, we can say ये तीन जगह है जो भी हमने देखा, गया, बोध गया एंड this Rajgir, यहाँ प्रोवाइड किया जाएगा। ये एक्चुअली ये पिछली बार का ही न्यूज़ है, तो ये ट्वेंटी एट नवंबर आप देख सकते हैं, फर्स्ट फेज का ही ये एम है, बट ये फैक्ट आपको पता होना चाहिए। नाउ इससे क्या गवर्नमेंट जो है वो क्या करना चाह रही है? ये हमारा पहली बार है पूरे इंडिया में, not only in Bihar, कि जो हम फ्लड वाटर है उसको हार्वेस्ट कर रहे हैं for the purpose of drinking. क्योंकि ये जो एरिया है इस मैप में आप देखिए, ये रफली मान लीजिए गंगा वाटर, अब इसके ये जो आसपास वाला एरिया है थोड़ा फ्लडी रीजन होता है और ये तो पूरा ही फ्लड से भरा होता है, स्पेशली this part, तो ये फ्लड से अफेक्टेड रहता है। और यहाँ से हम क्या कर रहे हैं, पानी को यहाँ से मोकामा के पास से निकाल के हम इन डिस्ट्रिक्ट्स में सप्लाई कर रहे हैं। तो इससे क्या होगा, जो फ्लड है वो कम होगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं, it will set an example for flood management. India में पहली बार ऐसा किया जा रहा है कि हम लोग फ्लड वाटर को हार्वेस्ट कर रहे हैं। अब तक हम रेन वाटर हार्वेस्टिंग करते थे, अब हम फ्लड वाटर हार्वेस्टिंग कर रहे हैं। और ये जो प्रोजेक्ट है इसको इंटरनेशनल रिकग्निशन भी मिला है for meeting four S D G, sustainable development goal जो इंडिया अचीव करना चाहती है दो हज़ार तेईस तीस में, वो गोल हमारे बिहार ने मतलब चार गोल को इस इस स्कीम के थ्रू, इस मेथड के थ्रू मीट करने का मतलब कोशिश करेगी और वैसे ही लॉन्च हुआ है तो अचीव करेगी ही। जैसे good health and wellbeing, clean water and sanitation, sustainable cities and communities and climate action. एक बार हम मैप में भी देख लेते हैं। नालंदा में 27 नवंबर को ही लॉन्च हो गया था, यहाँ पे 28 नवंबर को लॉन्च हुआ था और नवादा में अभी लॉन्च किया गया है। इससे क्या होगा, जो भी क्लाइमेट के इल इफेक्ट्स हैं उसे हम मिनिमाइज कर देंगे। जैसे सडन क्लाइमेट चेंज हम देखते हैं, फ्लड्स होते हैं, ड्रॉट्स होते हैं, उन्हें हम कम कर सकते हैं एंड क्लीन वाटर को हम डिस्ट्रिक्ट्स में दे सकते हैं जहाँ पे पानी की कमी है, जिससे हम सैनिटेशन को भी प्रमोट करेंगे और हम हेल्थ को भी प्रमोट करेंगे, गुड हेल्थ को भी प्रमोट करेंगे। नेक्स्ट न्यूज़ है हमारे पास regional response cum training centre, जिसे हम आरआरसीटीसी भी बोलते हैं। एनडीआरएफ ने डिसाइड करा है कि वो RRCTC that is regional response cum training centre कहाँ पे सेटअप करेगी? Bhagalpur. NDRF national disaster response force, जो भी डिजास्टर अगर अकर होता है तो उसके जो एक्शन मतलब वहाँ पे सेफ्टी प्रमोट करने के लिए या इवैक्यूएशन का जो प्रोग्राम है वो एनडीआरएफ टीम्स करती है, तो उनका एक सेंटर हमारे भागलपुर में आएगा। नेक्स्ट है ईस्ट सेंट्रल रेलवे ईसीआर, इन्होंने लॉन्च करा है summer safety measures in all the five divisions. तो ये ईस्ट सेंट्रल रेलवे ने समर सेफ्टी मेजर्स गर्मी को देखते हुए पांच डिवीजन में, मतलब इस सेंट्रल रेलवे के पांच डिवीजन में लॉन्च करा, जिसमें से बिहार के तीन डिवीजन हैं दानापुर, सोनपुर, समस्तीपुर और बाकी दो डिस्ट्रिक्ट्स, बाकी दो प्लेसेस पंडित दीनदयाल उपाध्याय ये है यूपी से and Dhanbad Jharkhand. Following the sudden rise of temperature, मतलब जैसे जैसे गर्मी बढ़ी है ईस्ट सेंट्रल रेलवे में समर सेफ्टी मेजर्स को लॉन्च करा है इन पांच डिविजन्स में। Now next is Namami Gange programme से रिलेटेड एक न्यूज है। नमामि गंगे प्रोग्राम के अंदर दो घाट्स बनाए गए along with the river front. ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में हुआ था? गोपालगंज में। और कौन से रिवर में हुआ था? गंडक रिवर और नारायणी रिवर। तो ये बस न्यूज़ है कि नमामि गंगे प्रोग्राम के अंदर वो कौन सा डिस्ट्रिक्ट है या वो कौन सी रिवर है जहां पे रिवर फ्रंट के साथ साथ दो घाट भी बनाए गए, two ghats have been constructed. वो है हमारा गोपालगंज और रिवर है हमारी गंडक रिवर या Narayani river. The next is order of maximum people travelled abroad in the year 2022। तो मैक्सिमम मतलब हमारे बिहार से कौन से डिस्ट्रिक्ट से ज्यादातर लोग अब्रॉड गए? सबसे ज्यादा गए हैं गोपालगंज से, उसके बाद है सिवान, उसके बाद है पटना।
Then next जो हमारा वन लाइनर है, बिहार पुलिस एकेडमी को मिला है best training institute award. Bihar police academy जो कि है नालंदा डिस्ट्रिक्ट में, इसे मिला है बेस्ट ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट अवार्ड। किसने दिया है? होम मिनिस्ट्री ने। आप यहाँ डायग्राम में देख सकते हैं हमारी इस एकेडमी को, जो कि कहाँ पे है? नालंदा में है। Now badminton academy आने वाली है हमारी कहाँ पे? Bhagalpur. So it has been announced to open the badminton academy in Bhagalpur. ये डिसीजन लिया गया जब हमारे जो इंडियन बैडमिंटन टीम के चीफ कोच पुलेला गोपीचंद वो आए थे, उन्होंने टूर करा था, उस टाइम ये डिसीजन लिया गया कि बैडमिंटन एकेडमी हम भागलपुर में खोलेंगे। नाउ बिहार का rank in providing the legal aid to the people as per this India justice report, मतलब इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 के अकॉर्डिंग बिहार का रैंक क्या है? 16। बिहार गवर्नमेंट ने एक बिहार म्यूजियम कमेटी कॉन्स्टिट्यूट करा for the betterment of Patna museum, और उसके चेयरपर्सन कौन है? अंजनी कुमार सिंह। नेक्स्ट है the state government has announced to provide education loan up to rupees 50 lakhs to the students who are going to study abroad. तो हमारी बिहार गवर्नमेंट ने डिसाइड करा है कि जो भी बिहार के स्टूडेंट्स हैं जो बाहर जाके पढ़ना चाहते हैं उन्हें 50 लाख तक का एजुकेशन लोन प्रोवाइड किया जाएगा, दिया जाएगा। और ये जो इनिशिएटिव लिया गया है वो हमारे सात निश्चय स्कीम के अंदर एक प्रोग्राम था और एक योजना थी, बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना, ये उसके अंदर ये लोन दिया जाएगा। Now national career service portal में अप्रॉक्सीमेटली बिहार से 2.86 लोगों ने रजिस्टर करा। अब ये जो नेशनल करियर, मतलब ये आपका डेटा है जो आपको याद रखना है कि अप्रॉक्सीमेटली 3 लाख पीपल और 2.86 लाख पीपल इन्होंने रजिस्टर करा है in this national career service portal. अब इसमें लोग रजिस्टर क्यों करते हैं? क्योंकि ये जो पोर्टल है ये जो भी जॉब सीकर्स हैं जिन्हें जॉब चाहिए, जो भी एम्प्लॉयर्स हैं दैट इज जॉब प्रोवाइडर जो जॉब देते हैं, स्किल प्रोवाइडर्स, वो सब एक दूसरे से इंटरेक्ट कर सके और अपनी फुलफिलमेंट जो भी उनका एम है उसको फुलफिल कर सके। जैसे इस पोर्टल में आपको एम्प्लॉयर्स भी रजिस्टर करते हैं और जिनको जॉब चाहिए वो भी रजिस्टर कर सके हैं। तो जैसे एम्प्लॉयर है कोई जो जॉब देता है, अगर वो कुछ स्टैंडर्ड्स रखता है, उन, अगर जो भी लोग यहाँ पे रजिस्टर करते हैं जिन्हें जॉब चाहिए वो इससे मीट करते हैं तो उन्हें जॉब मिल जाती है। तो बिहार से 2.86 लोगों ने इस पे रजिस्टर करा है। नेक्स्ट हमारे पास है rank of Bihar in terms of unorganised sector workers. Unorganised sector workers में बिहार की रैंक क्या है? मतलब सबसे ज्यादा अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर वर्कर्स कहाँ पे है? यूपी में है, उसके बाद बिहार में है। तो बिहार की रैंक है सेकंड।
नेक्स्ट न्यूज़ है बेगूसराय से। हमारी एक निर्जला कुमारी है, रेसलर हैं ये बेगूसराय से, जिन्होंने जिन्हें सिल्वर मेडल मिला है under this national under 17 wrestling championship. आप यहाँ पे देख सकते हैं इमेज को। Nirjala Kumari of Begusarai won this silver medal in national wrestling championship. Then next, वैसे हम इकोनॉमिक सर्वे और बजट भी करेंगे, बट उससे पहले एक आपके पास एक डेटा है। As per the economic survey 2022-23, doctors कितने हैं बिहार में पर 1 लाख पॉपुलेशन? वो है 7। काफी कम है ये, क्योंकि अगर हम नेशनल एवरेज की बात करें तो हमारे इंडिया का भी 7 है, बट 7 डॉक्टर्स पर 10,000 है, और बिहार काफी कम है, 7 डॉक्टर्स पर 1 लाख पॉपुलेशन। नाउ किस यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार को अवार्ड किया गया है with this green ambassador award? ये है पूर्णिया यूनिवर्सिटी। उनके जो रजिस्ट्रार हैं जिनका नाम है डॉक्टर घनश्याम राय, उन्हें ये ग्रीन एम्बेसडर अवार्ड दिया गया है। Next is chairman of Bihar museum committee constituted for the Patna museum. अभी पढ़ के आए हम लोग, कौन है चेयरपर्सन इनके? Anjani Kumar Singh. Then next news है वैशाली से। वैशाली के हैं ये अभय कुमार, जिन्होंने अपना नाम Guinness book of world record में रजिस्टर करा है by giving the correct answer of the days of 16 calendar dates between 1 year to 10,000 years in 1 minute. इन्होंने एक मिनट में एक साल से 10,000 साल के बीच में 16 कैलेंडर डेट्स के सही सही दिन बताए हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए प्राउड की बात है। हमारे बिहार से हैं और ऐसा बोला जाता है कि ये गूगल से भी काफ़ी तेज़ हैं। तो यहाँ पे जो अभय कुमार जी हैं उन्होंने ये भी बताया कि वो 10,000 ही नहीं, वो करोड़ ईयर्स तक ये अपना जो भी करेक्ट आंसर्स दे सकते हैं, और वहीं पे गूगल जो है सिर्फ एक साल से 10,000 साल तक का ही आंसर दे पाता है। तो इन्हें फास्टर देन गूगल भी बोला गया है। चलिए अब हम जितना भी हमने करंट अफेयर पढ़ा है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे है पूर्णिया। पूर्णिया से रिलेटेड क्या करंट अफेयर पढ़ा था हमने कि जो पूर्णिया यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार हैं डॉक्टर घनश्याम राय, इन्हें मिला है ग्रीन एम्बेसडर अवार्ड 2023। देन उसके बाद है भागलपुर। यहाँ से रिलेटेड हमने न्यूज़ पढ़ा है बैडमिंटन यूनिवर्सिटी, यहाँ पे आने वाली badminton academy, not university, badminton academy आने वाली है भागलपुर में। देन नेक्स्ट न्यूज हमने पढ़ा है अभी वैशाली का, वहाँ से हैं अभय कुमार, जिन्हें Guinness book of world record में नाम अपना करा है।
नेक्स्ट है हमारा नवादा। नवादा से रिलेटेड न्यूज़ था हमारा कि गंगा वाटर स्कीम है, गंगा वाटर लिफ्ट स्कीम, और जिसे हम गंगा जल आपूर्ति योजना भी बोलते हैं, उसका सेकेंड फेज यहाँ से लॉन्च हुआ है नवादा से। उसके सेकेंड फेज में नवादा में पानी सप्लाई किया जाएगा। बाकी बेगूसराय से रिलेटेड जो न्यूज़ है, जो हमने अभी पढ़ा था करंट अफेयर में, और जमुई से रिलेटेड जो करंट अफेयर में न्यूज़ पढ़ा था, वो आप मुझे बताएंगे। So if you find this helpful, please give a positive feedback and do like this video and subscribe the channel and share it to your friends. Thank you.